हाई फ्रेंट कैसे आप लोग आसा करता हूं आप ठीक होंगे आज मेरा रोड निकाले एक मेहना तेरा दिन हो चुका है और अब मैं सही से भाग सकता हूं दौर सकता हूं अच्छा खासा लोड उठा के चल भी सकता हूं कि सीटी सैड में बहुत ज्यादा सोर्गूल हो रहा है दिपावली का टाइम है तो पूजा पार्ट को लेकर के स्पिकर्स वगर बज रहे हैं तो वहां पर वीडियो डिकॉड करने में इतना ज्यादा दिकत हो रहा था तो मैं इस इस इलाके में आया हूं थो फ्रसी ती से हट जब मैं परिशान या थकान माझूस करता हूं या टेंशन में रहता हूं तो इधार आ जाता हूं यहां पर बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है रिलेक्स फिल करता हूं फिर घर जाता हूं यह नहर है जो कि मेरे दरवाजे से भी होके गुजरता है और इसी नहर में हम लोग दोम धाम से छट पूजा भी मनाते हैं और यह रोड के दोनों साइड और नहर के भी दोनों साइड जो पेरपधा लगा हुआ इसी तरह कि और सामने वह खेत है कि कि यहां पर बहुत मस्त हवा ठंड़ा ठंड़ा हवा चल रहा है और यह उत्तर साइड है यहां कभी कवाल हिमाले परवशब दिख जाता है यहां आप दोड़ने वाला वीडियो दिखा रहा हूं और साइकलिंग चुरण भी दिखा रही हो यह कई तक्लीफ है नहीं और पặर में जो घंज यहाव अग़र है कंप्रिट ठीक होगीं तो पहले जो रड लगा हुआ जब दौरते थे तो उस टाइम में हलका सा नी में चुबन होता था जो अब नहीं होता है अब बिल्कुल ठीक हो गया है कि इंप्लांट रिमोबल के 15 दिन बाद से मैं सैक्लिंग स्टाट कर दिया था और सैक्लिंग करने से में पैर बहुत ज्यादा फिरी हुआ और भी बेंडिंग में भी बहुत ज्यादा हेल्प मिला और इसलिए आप लोग भी सैक्लिंग जरूर कीजिए कि इंप्लांट रिमोबल होने के एक मेहना नौ दिन के बाद मैं फर्स्ट टाइम यह रन किया हूं यह मेरा रनिंग फर्स्ट टाइम कर लिए जो इस तरह से रन करते टाइम हलका सा चुब पैर उठता है जो फ्रैक्चर वाला पैर वो थोड़ा तिर्चाओ के उठता है वो भी ठीक हो जाएगा मेरा नी देखिए जो सरजरी वाला हलका सा फुला हुआ है जो अब ठीक हो गया है और जो है यह पुराना चमड़ा यह निकल रहा है यह नहाते वक्त भी निकलता है इससे कोई घाबराने वाले बात है नहीं और हो तो मेरा पूरी तरह से सुख चुका है अब इसी कुछ टाइम पहले तक उगुरू बैठने में हलका सा प्रेसा नहीं होता था मतलब दो से तीन मेट बैठते ही निमेदर्द होने लगता लेकिन अब जो है देरे देरे वह बढ़ता जा रहा मतलब कि बैठने का टाइम बारता जा रहा जादा देर तक बैठ सकता भुत लिए तो ओकर तो और प्रुड़ा थाकत के साथ पैठ सकता हूं वैसे तो वह वाला ही वीडियो जो इससे पहले वाला वीडियो तो वही आखरी वीडियो सूच करके बनाये वह थे लेकिन आप लोग का इतना जधा कमेंट्स आया कि नेक्स वीडियो कब डालोगे वा इस लिए रणिंग का वीडियो में फोकस करके मैं डाला हूँ इस वीडियो में एक्सरे तो नहीं करवा पाया अगर मौका मिले तो एक्सरे करवाने के बाद मैं पोस्ट कर दूँगा एक फोटो फिर मिलते हैं लब बाई